हेलो, मेरा नाम पूजा नेमा है। मैं भोपाल की रहने वाली हूँ, लाल घाटी इलाके से। मैं खुशीलाल हॉस्पिटल आई अपने ट्रीटमेंट के लिए, बेबी कंसीव के लिए। मेरी शादी को दो से ढाई साल हो गया है। बेबी के लिए बहुत परेशान हो रही थी। यहाँ आई, मुझे बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिला। मैंने बसंती मैम को दिखाया। बसंती मैम बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट करती हैं। यहाँ पर मुझे बहुत मतलब अच्छा लगा। जुलाई में आई थी, अगस्त तक मेरी प्रेगनेंसी कंसीव हो गई। यहाँ पर यहाँ पर मुझे काफ़ी सारी चीज़ें सजेस्ट करी, डाइट के लिए बताया, योगा बताया और मैम ने मेडिसिन्स वगैरह दी, यहाँ से चूरन वगैरह, पेट वगैरह साफ़ करने के लिए काफ़ी सारी चीज़ें। उत्तर बस्ती हुआ मेरा लास्ट ट्रीटमेंट। यहाँ पे जितने भी टेस्ट वगैरह मैम ने करवाया, टेस्ट वगैरह देखा, सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल रही। फिर उस हिसाब से मैम ने आगे का ट्रीटमेंट स्टार्ट किया, जो कि सक्सेस रहा। खाने पीने की डाइट मैम ने बाहर का ऑयली वगैरह मना करा था और ये मैदे वगैरह की चीज़ें मना की थी उन्होंने, अभी भी मना की है। बाहर का अवॉइड करने के लिए कहा था, ज़्यादा से ज़्यादा घर का ही खाने को बोला था। और नमक वगैरह के लिए, जैसे वाइट नमक खाते हैं उसके लिए मना किया था, सेंधा नमक के लिए सजेशन दिया था, ऑयल के लिए मना किया था, जैसे कि ऑयल ये सोयाबीन ऑयल वगैरह के लिए मना किया था, सनफ्लावर, मूंगफली ऑयल, ये सब बोला था।
मैं डॉक्टर बासंती गुरु, पंडित खुशीलाल शर्मा Ayurveda कॉलेज के प्रसूति तंत्र एवं स्त्री रोग विभाग में विभागाध्यक्ष पद पर कार्यरत हूँ। देखिए, हमारे यहाँ तो नॉर्मल डिलीवरी पॉइंट लेवल वन संचालित हो रहा था, जिसमें हम लोग सिर्फ नॉर्मल डिलीवरी कंडक्ट करवाते थे। और दो हज़ार पंद्रह में यहाँ जब से शिफ्ट हुई हूँ, ये कार्यक्रम हमारे यहाँ प्रारंभ किया गया है, जिसमें हम लोग जो गवर्नमेंट प्रोटोकॉल के अकॉर्डिंग एएनसी चेकअप्स के लिए जितने सारे नॉर्म्स बनाए गए हैं उन सारी चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं। उसके अलावा हम लोग हमारे Ayurveda में जितने भी दिनचर्या को लेके, आहार विहार को लेके जितनी सारी चीज़ें बताई गई हैं वो भी हम प्रोटोकॉल फॉलो करवा रहे हैं। पेशेंट यूजुअली यहाँ पे स्लम एरिया से बिलोंग करते हैं, वही लोग आते हैं जिनको फ्री में सारे इन्वेस्टिगेशन जांचें करवा के हम लोग दे रहे हैं। तो वो लोग इस गर्भ संस्कार को लेके बहुत ज़्यादा अवेयर नहीं हैं और उन लोगों को ज़रूरत भी नहीं पड़ती। Usually they go for normal delivery only. ज़रूरत उन्हीं लोगों को है जो थोड़ा मिडिल क्लास के लोग हैं या बहुत हाई प्रोफाइल लोग हैं, जिनकी Lifestyle थोड़ा सेडेंटरी Lifestyle रहती है, यानी कि वो आ, कोई तो या तो ऑफिस में काम कर रहे हैं, आने के बाद <clears throat> सो जाते हैं, या जिनको ये लगता है कि बहुत ज़्यादा उठना बैठना नहीं है, खड़े होके ही सारा काम कर रहे हैं, उन लोगों में कुल मिला के पेल्विक एक्सरसाइजेस कम होती जा रही है। आ, दूसरा कारण यह है कि स्ट्रेस लेवल आजकल लोगों का बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। तो और तीसरा यह है कि कैरियर ओरिएंटेड होने के बाद बहुत एल्डरली प्राइमी ग्रेविडा आजकल हो रहे हैं, तो ये सारे कंट्रीब्यूट करते हैं सिजरियन सेक्शन के लिए। तो हमारे यहाँ गर्भ संस्कार के दौरान हम उनको मेंटली कैसे फ्री रहें वो सारी चीज़ें बताया जाता है। एक ओंकार जाप की चांटिंग करते हैं जिससे गुड वाइब्स क्रिएट होते हैं। इसके अलावा कुछ पेल्विक एक्सरसाइजेस हैं जो उनको एडवाइस किया जाता है। प्लस खाने पीने में भी उनको काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी बताई जाती है जो इनको हाई रिस्क प्रेगनेंसीज में नहीं जाने के लिए रोकता है। तो इस तरह से उनको काफ़ी मदद मिल पा रही है। अभी हमारे यहाँ डिपार्टमेंट में प्रसूति तंत्र में पीजी शुरुआत हो गई है इस आ, साल से। तो हमारे बच्चे आ जाएंगे तो हम चाह रहे हैं कि इसको बड़े पैमाने पे करेंगे और जिसके कारण ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका लाभ उठा पाएंगे। आ, महीनों का कोर्स नहीं होता। एक्चुअली गर्भ संस्कार की शुरुआत होती है प्री प्रेगनेंसी स्टेट से, मतलब couple those who are planning to get pregnant they can consult doctor. मतलब वहाँ हमारे बॉडी डिटॉक्स प्रोसेस से शुरू होता है, जहाँ हम बॉडी डिटॉक्स के जरिए बीज की शुद्धि होती है जो स्पर्म और ओवम कंट्रीब्यूट करते हैं एक प्रेगनेंसी के लिए, वहाँ से इसकी शुरुआत हो जाती है। लेकिन लोगों को इसके बारे में पता नहीं है। लोगों को गर्भ संस्कार का मतलब ये समझ में आता है कि प्रेगनेंसी के दौरान कुछ खाना पीना या कुछ योगा आसन इस तरह से करवाते हैं बोल के, तो मना भी नहीं है। जो जिस समय ज्वाइन कर पाए तब से ही हम करवाना शुरू करते हैं और कभी भी ज्वाइन करें ये हमेशा उसके लिए बेनिफिशियल ही रहेगा।
मेरा नाम रीना यादव है और मैं यहाँ एडमिट हुई हूँ और जो मेरी मैम है वो बहुत अच्छी हैं, जो मेरा बहुत ख्याल रखती हैं और हर एक चीज़ में सपोर्ट भी करती हैं। मेरा अभी साल भर से चल रहा है, पर मैम से मुलाकात मुझे पाँच महीने पहले हुई अभी, तो उनसे इलाज चल रहा है मेरा पास और बहुत अच्छे से, बहुत अच्छी हैं, मतलब बहुत अच्छे से मतलब इलाज कर रही हैं मेरा। वैसे तो मुझे तकलीफ़ हो रही थी पेट में ज़्यादा, तो उससे है ना गोली दवाई से थोड़ा थोड़ा आराम लगा है और जो मैम से मुलाकात हुई है, उन्होंने जो इलाज शुरू किया है मेरा वो बहुत अच्छा चल रहा है। तो जैसे मुझे तकलीफ़ भी दूर हो गई है और मुझे बेहतर फील हो रहा है और मेरा बेबी भी बहुत अच्छा है। मेरा नौ महीने लग गए हैं।